नमस्कार आप देखरें Study 24 Official मैं हर्बिर सिंग एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूँ तो साथ यो वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप DSSB के एक्जाम्स के प्रेप्रेशन करने और आप देखना चाहते कि आपकी प्रेप्रेशन किस लेबल की हुई है प्रेप्रेशन चेक करना चाहते हैं या सिंपल सब्दों में हम बोले कि अगर आप प्रेक्टिस सेट लेना चाहते हैं तो आज बहुत ही अच्छी एप की बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ जहां पर आप अपनी प्रेप्रेशन चेक कर सकते हैं एक्सपर्ट टीम वहाँ पर आपके लिए डीट प्लेस भी टाइब के मोगडेस्ट तयार करती है और वो आपके एक्जाम में भी हेल्प करेंगे तो आपको बताना चाहता हूँ मैं परिक्सा एप की बात कर रहा हूँ और यहाँ पर वैसे 299 में आपको प्रेक्टी सेथ मिलते हैं लेकिन अगर आप यहाँ पर स्टडी 24 ओफिसियल के स्टुडेंट हैं तो स्टडी 24-50 आप यूज करते हैं कोड यूज करते हैं तो आपको only 149 में प्रेक्टी सेथ मिल जाएंगे इससे सस्ता प्रेक्टी सेथ मेरी साफ से कोई नहीं मिलेगा यहाँ पर देख सकते हैं यह सब्जेक्ट के आपको मिलेंगे TGT Mathematics के TGT Computer Science के TGT Social Science TGT English और इसके बाद TGT Hindi तो आप जोइन कर सकते हैं देख सकते हैं So Thank You तो जैसा आपने टाइटल और थमनेल में देखा है उसी के बारे में हम बात करने वाले हैं तो वीडियो के साथ बने रही है और यहाँ पर एक important अपडेट है आप लोगों के लिए एक result आए जो आपको बता देता हूँ और उसमें आज से जो इडो जी आ रहे हैं अपने डोकुमेंट से वो भी अपलोड करने तो एक बार आप सारा देख लीचिए तो अभी हम देखते हैं तो यह थोड़ा साइड में कर देता हूँ तो यहाँ पर जो यह नोटिस है यह 26 आट 2021 का है मैंने इस पर वीडियो नहीं बनाई थी तो बच्चों की calls, messages भी आ रहे थे तो PGT sociology female अंडर post code यह है 6522 in DOE तो टोटल साथ vacancies थी UR की 4 थी OBC की 1 थी SC, ST की 1 थी एक-एक थी ठीक है और इसके बाद तो एकजाम कब हुआ था 25-6-2021 को और इसके बाद 26 candidates ऐसे हैं जिनसे EDOGR लिए गए है और इसके बाद जो cut-off गई है यहाँ पर एक बात और समझ लीजी जो आपके अब results है वो भी बहुत जल्दी आने वाले UR की cut-off है 153 OBC की है 149 SC की है 124 और ST की है 95 अब यहाँ पर बहुत सारी लोग बोल रहे थे कि अलग-अलग parts में पास होना तो ST की cut-off देखके ही आप समझ लेना ठीक है कि कैसे आपको पागल बनाया गया है चलो वो तो सब बाद की बात है हर किसी का अपना काम है कोई क्या बनाता है कोई क्या बनाता है अपलोड करने अपने जो भी डॉकोमेंट्स है तो जिन सभी साथियों का सेलेक्शन हुआ है सभी को मेरी तरब से सुब काम नहीं एडवांस में So thank you very much बहुत बधन्यवाद जैहिंद